लोमड़ी, मुर्गा और कुत्ता। एक चांदनी रात में एक लोमड़ी एक किसान की मुर्गी के बाड़े के चारों ओर घूम रही थी और उसने देखा कि एक मुर्गा उसकी पहुंच से बहुत ऊपर बैठा है। अच्छी खबर, अच्छी खबर, वह रोया। क्यों, वह क्या है? मुर्गे ने कहा। किंग लायन ने एक सार्वभौमिक संघर्ष विराम की घोषणा की है। अब से कोई पशु किसी पक्षी को हानि न पहुंचाए, परंतु सब भाईचारे की मित्रता में आपस में मिलजुल कर रहेंगे। क्यों, यह अच्छी खबर है, मुर्गा ने कहा, और वहां मैं किसी को आते हुए देखता हूं जिसके साथ हम सुसमाचार बांट सकते हैं। और इतना कहकर उसने अपनी गर्दन आगे की ओर तान दी और दूर से देखने लगा। यह क्या देख रहे हो? फॉक्स ने कहा। यह केवल मेरे स्वामी का कुत्ता है जो हमारी ओर आ रहा है। क्या इतनी जल्दी जा रहे हो? उसने जारी रखा, जैसे ही फॉक्स ने खबर सुनी, जैसे ही वह दूर हो गया। क्या आप कुत्ते को सार्वभौमिक शांति के शासन के लिए नहीं रोकेंगे और बधाई देंगे? मैं खुशी से ऐसा करूंगा, लोमड़ी ने कहा, लेकिन मुझे डर है कि उसने राजा शेर के फरमान के बारे में नहीं सुना होगा। कहानी की शिक्षा है, जब कोई दूसरों को नुकसान पहुंचाने की सोच रहा हो तो उसे बदले में उसी व्यवहार की अपेक्षा करनी चाहिए।